श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। आप सभी पर भगवान शिव की कृपा सदैव बनी रहे। दोस्तों, अगर आपके जीवन में कर्ज बढ़ता ही चला जा रहा है, धन नहीं आ रहा है, व्यापार नहीं चल रहा है, या फिर कोई ऐसी समस्या जो आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा प्रबल है, परीक्षा दे रहे हो लेकिन परीक्षा में सफलता नहीं प्राप्त कर पा रहे हो, जीवन हर तरीके से अस्त व्यस्त हो गया है, तो ऐसी स्थिति में आपको पितृ पक्ष में एक छोटा सा दिव्य उपाय जरूर करना चाहिए। यह उपाय करने से आपके जीवन में चल रही हर तरह की परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा। तो दोस्तों, ऐसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आपको एक लोटा जल लेना है। एक लोटे जल में आपको दो बेलपत्र डालना है, एक समी पत्र डालना है और थोड़ा सा गुड़ उसमें मिला लेना है। यह तीन चीज पानी के अंदर डालकर एक लोटे जल को आपको भगवान शंकर के मंदिर में ले जाना है। जो भी आपने उस लोटे के अंदर एक समी पत्र, दो बेलपत्र और गुड़ डाला हुआ है, वह भगवान शंकर को समर्पित करते समय आपके मन में जो भी कामनाएं हैं, जो भी इच्छाएं, जिस इच्छा से आप इस उपाय को कर रहे हो, वह मनी मन श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहकर भगवान शंकर को समर्पित कर देना है। ऐसा करने से आपके जीवन में चल रही हर तरह की परेशानियों से छुटकारा मिलेगा, कर्ज से छुटकारा मिलेगा। अगर व्यापार नहीं चल रहा है तो व्यापार चलने लगेगा, व्यापार में घाटा हो रहा है, जो नुकसान हो रहा है उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय शिव शंभू हर हर महादेव लिखकर जरूर बताएं।